हम Pooja Hegde की सच्चाई बताने वाले हैं, जिसे आप शायद नहीं जानते होंगे। Pooja Hegde एक भारतीय मॉडल और अभिनेत्री है, जिन्हें ज्यादातर tellwood, तमिल और हिंदी भाषा दोनों में देखा जाता है। अपनी मेहनत और लगान की बदौलत आज वो south इंडियन फिल्म इंडस्ट्री में सबसे ज्यादा फीस पाने वाली अभिनेत्री है। उनकी तमिल, तेलुगु, कन्नड़, अंग्रेजी और हिंदी भाषा पर काफी अच्छी पकड़ है। उनके परिवार वाले चाहते हैं कि उनका नाम लक्ष्मी होना चाहिए था, क्योंकि उनका नामकरण दिवाली पर लक्ष्मी पूजा के दिन हुआ था। लेकिन उनकी नानी को यह नाम पुराने जमाने का लगा, इसलिए उन्होंने पूजा नाम रख दिया। वर्ष 2009 में हुए मिस इंडिया टैलेंटेड प्रतियोगिता में उन्होंने हिस्सा लिया और विजेता बनी। साल 2012 में उन्होंने तमिल सुपर हीरो फिल्म मुगाम से अपने अभिनय करियर की शुरुआत की। वर्ष 2014 में उन्होंने तेलुगु फिल्म ओका लैला कौसम से अपना तेलुगु फिल्म इंडस्ट्री में आगाज किया। बात करें Pooja Hegde के अफेयर के बारे में तो आपको बता दें कि Pooja Hegde का नाम सबसे पहले अभिनेता रोहन मेहरा के साथ जुड़ा था। दोनों के प्यार के जबरदस्त चर्चे हुआ करते थे और ऐसी खबर थी कि दोनों अक्सर एक दूसरे को सरप्राइज और तोहफे भेजते थे। दोनों अक्सर एक साथ देखे जाते थे, लेकिन दोनों में से किसी ने भी इस बात को स्वीकार नहीं किया और कुछ समय बाद आखिरकार दोनों अलग हो गए। उसके बाद उनका नाम south सुपरस्टार Prabhash के साथ जोड़ा गया। दोनों ने फिल्म राधेश्याम में एक साथ काम किया और फिल्म की शूटिंग के दौरान दोनों में नजदीकियां बढ़ाने की खबर आई थी। पूजा ने इस खबर को झूठा बताया और उन्होंने कहा कि Prabhash बहुत ही अच्छे इंसान हैं, उन्होंने मेरा और मेरी मां का बहुत ख्याल रखा था। उनका कहना था ये सारी खबरें झूठी है, लोगों को इसके बारे में बात करने में मजा आता है। अभी हाल ही में उनका नाम bollywood सुपरस्टार salmankhan के साथ जोड़ा गया। दोनों हाल ही में किसी का भाई किसी की जान की शूटिंग कर रहे थे और खबरें तो यह है कि सलमान खान के साथ नजदीकियां बढ़ने की वजह से ही उन्हें फिल्म मिली है। मीडिया रिपोर्ट्स की ओर से ये दावा किया जा रहा है कि दोनों के बीच नजदीकियां बढ़ रही है, लेकिन इस बात में कितनी सच्चाई है अभी इसके बारे में पता नहीं चल पाया, क्योंकि दोनों की तरफ से अभी तक किसी भी प्रकार की कोई प्रतिक्रिया इस पर नहीं आई है। पूजा कहती है कि मेरे करियर का सबसे अच्छा साल वो था जब मेरे पास लगातार छह फिल्म, लेकिन मेरे कैरियर का वो सबसे बुरा साल था जब मेरे पास एक भी फिल्म नहीं थी। फिर भी पूजा ने हार नहीं मानी और कभी पीछे मुड़कर नहीं देखा।